पच्चीस करोड़ आबादी हमारी, प्लस माइनस इतना इंडिया, इतना बांग्लादेश, थोड़ा हमसे कम है अब। ये कहां से आए हैं? इन लोगों का बैकग्राउंड क्या है? इसकी तफसील में जाऊंगा तो चीखें निकल आएंगी। बेशर्मी से, बेहयाई से, बेगैरती से, बददयानती से, खुशामद से, चापलूसी से और मुनाफकत से। खत्म।
वही बीमारी जो इंडियंस हमेशा पाकिस्तानियों को ताना देते हैं और सही देते हैं। ये आइडेंटिटी क्राइसिस है इन लोगों के अंदर। कभी ये तुर्क बन जाते हैं, कभी ईरानी बन जाते हैं, कभी अरबी बन जाते हैं, लेकिन वो जो ये हैं।
पटके पड़े हैं कि हमने तो भाई ग्यारह साल की बच्ची से निकाह करना है क्योंकि उसका पीरियड्स हो गया है, हमने तो चार शादी करनी है क्योंकि सुन्ना सुन्ना में है, हमने तो भाई हलाला करना है क्योंकि
जो अपनी ओरिजिन से नफरत करते हो, जो अपनी ओरिजिन बदलने के चक्कर में रहते हैं, कभी तुर्कों के गुलाम हो जाते हैं, कभी अरबों के गुलाम।
रहे हैं हमारी कौम के बारे में कि ये बेईमान कौम है, ये लालची कौम है, ये करप्ट लोग हैं। हमेशा से हमें इस कौम को पाकिस्तानी।
जो भी बरसर इक़्तिदार आया है, मईशत को पॉलिटिकल शॉक से महफूज रखा है।
तो किस तरीके से इस वीडियो में बात हो रही है आइडेंटिटी क्राइसिस के बारे में। Hasan nisaar को मैं बहुत पहले से फॉलो करता हूँ, तो वो इस तरीके की बात करते रहते हैं। हालांकि Hasan nisaar बहुत बड़े दोगले हैं, वीडियो के लास्ट में भी बताऊंगा कि वो दोगले क्यों हैं। इस तरीके की बात करके आप उनके शायद प्रशंसक हों, अच्छी बात है, अच्छी बात है, उन्होंने ज़्यादा की है, दोगलापन कम किया, लेकिन किया है। तो पाकिस्तानी बेसिकली अपने आप को टर्की, अरबी, अफ़गानी ये सब क्लेम करते हैं। पहले पूरा वीडियो देखते हैं, वीडियो की बात करते हैं बात प्लीज।
मुनाफकत की मट्टी से है। इसीलिए मुझे जमहूरियत से नहीं, पाकिस्तानी जमहूरियत से शदीद नफरत है। इनमें कोई ग्रेस, कोई क्लास, कोई कैलिबर। पच्चीस करोड़ आबादी हमारी, प्लस माइनस इतना इंडिया, इतना बांग्लादेश, थोड़ा हमसे कम है अब। ये कहां से आए हैं? इन लोगों का बैकग्राउंड क्या है? इसकी तफसील में जाऊंगा तो चीखें निकल आएंगी। बाकी कौन है? ये वो हैं, ये वो हैं। पिछहत्तर साल से किन लोगों को बर्दाश्त कर रहे हैं? ये कैसे लोग हैं? बस डीएनए इज द आंसर। बाकी एकेडमिक बात है, मैं इस पे पचास घंटे का लेक्चर दे दूंगा। डीएनए और उस गलीज तरीन डीएनए का आगे जो बॉटम लाइन है वो हमारा सियासतदान है। अकीना थकीना चकी।
अपनी ओरिजिन से नफरत करते हो, जो अपनी ओरिजिन बदलने के चक्कर में रहते हैं, कभी तुर्कों के गुलाम हो जाते हैं, कभी अरबों के गुलाम हो जाते हैं। मैंने Hasan nisaar के ऊपर आज सुबह वीडियो बनाई है, लेकिन मेरा दिल कर रहा है कि मैं इसको बैठ के खूब सुनाऊं, क्योंकि ये एक अल्कोहलिक नशई पाकिस्तानी है जिसका इस्लाम से भी कोई ताल्लुक नहीं, लेकिन ये अपने ये इसकी सोच है ना, वो पंजाबी है ना, कन्वर्टेड पंजाबी।
कन्वर्टेड पंजाबी दुनिया में सबसे घटिया मेंटालिटी के लोग हैं।
एनीवे, मौसूफ का बयान सामने आया, वही बीमारी जो इंडियंस हमेशा पाकिस्तानियों को ताना देते हैं और सही देते हैं, ये आइडेंटिटी क्राइसिस है इन लोगों के अंदर। कभी ये तुर्क बन जाते हैं, कभी ईरानी बन जाते हैं, कभी अरबी बन जाते हैं, लेकिन वो जो ये हैं वो नहीं बनते। कौन? पीपल ऑफ इंडियन सब कॉन्टिनेंट। उसको क्योंकि बचपन से इनके जहनों में एक ऐसी नफरत डाली गई है कि ये हिंदू हैं, ओए होए होए, ये नफरत के अंदर ही मार गए हैं hinduon से, इंडियंस से, अपने आप से नफरत में कि अपने ये वो है अपने मुंह पे।
जो भी बरसर इक़्तिदार आया है मईशत को पॉलिटिकल शॉक से महफूज रखा है। ये हिंदुस्तान की कहानी है, लेकिन जिस वक्त क्या ये हम अपने किसी भी स्टेट्समैन, किसी भी लीडर के बारे में कह सकते हैं कि वो रियासत और रियासत के कारोबार और रियासत के इंटरेस्ट से अपने आप को छोटा ही समझता है? शायद ठीक ही कहा था अब्दुल कलीम ने, मगर यहाँ अहम तरीन बात यह है कि हिंदुस्तान को मुआशी दलदल से निकालने वाला शख्स, जिसे आज भी फादर ऑफ इंडियन रिफॉर्म,
मतलब आप देखें इनकी जिंदगी नफरत से भरी हुई है, क्योंकि ये एहसास कमतरी, इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार कौम है, जिसके लीडर आज ये Hasan nisaar जैसे लोग। ये इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स क्योंकि इनके अंदर क्वालिटी है नहीं। जो क्वालिटीज पंजाबी के अंदर बहुत क्वालिटीज होती हैं, लेकिन कन्वर्ट होने के बाद इनकी क्वालिटियों पे सारा घिरन लग गया कन्वर्जन का। आज ये टोटली डिस्क्वालिफाइड लोग हैं, रिसोर्सेज इनके पास है नहीं। एक एग्रीकल्चर थी, वो भी एक फारिग हो गई इनकी। मुझे कोई एक आर्मी लाके दिखा दे जो अपने ही मुल्क में पचहत्तर साल से कत्लेआम कर रही हो, अपने ही लोगों का। वहां पे इनका इस्लाम कहाँ जाता है? अब ये बंगालियों को, मुसलमान बंगालियों को, मुसलमान सिंधियों को, मुसलमान पंजाबियों को, बलोचों को, मुसलमान पख्तूनों को, मुहाजिरों को जब मारते हैं तब उनका इस्लाम कहाँ चला जाता है? तब उनकी पाकिस्तानियत कहाँ चली जाती है? जो बकौल Hasan nisaar जैसे दानिश
रहे हैं हमारी कौम के बारे में कि ये बेईमान कौम है, ये लालची कौम है, ये करप्ट लोग हैं। हमेशा से हमें इस कौम को, पाकिस्तानी कौम को वो यही कहते रहे हैं। और आज वो उन्होंने चुपके से अपने आप को पाकिस्तानी कौम में से निकाल कर और अपने आप को सेंट्रल एशिया के साउथ में ले गए। बड़ी मैं समझता हूँ कि ये खुद वो बड़े बड़े मुनाफिक हैं। वो ये पीछे से आकर देखे, अपनी आठ दस पुश्तों को देखे, वो सारे के सारे यहाँ पाकिस्तान के या INDIA से होंगे, या तो ये होशियारपुर के होंगे।
पाकिस्तान की। Hasan nisaar का तो नॉलेज भी जीरो है, ये तो दारू बोलती है इसके अंदर, टोटल अल्कोहलिक है, टोटल अल्कोहलिक है। ये मान कर रहा है कि मैं साउथ सेंट्रल एशिया का हूं। साउथ सेंट्रल एशिया तो INDIA था, साउथ सेंट्रल एशिया तो INDIA था। ये तो चंगेज खान ने आके जो फत-, फतह हासिल करनी शुरू की जंगजुओं के काफिलों के साथ, लश्कर के साथ, तो ये डेमोग्राफी चेंज हुई है जियोग्राफी की नॉर्थ INDIA में, वरना आपका तिब्बत भी INDIA था। तो ये जिस डीएनए पे मान कर रहा है उस डीएनए का कोई एक ज्ञानी निकाल के दिखा दे मुझे, कोई एक ज्ञानी। सारे जानवर निकले हैं वहां से, हैवानों का टोला निकलता था, पूरी दुनिया में कत्लेआम करते थे।
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है समाप्त। आपने देखा किस तरीके से बात हो रही थी। आइडेंटिटी क्राइसिस के बारे में बात करते हैं। पाकिस्तान के जो बेसिकली ज़्यादातर लोग हैं, ज़्यादातर क्या मैं तो ninety ninety eight ninety nine percent लोग बेसिकली बिलोंग करते हैं इंडियन डीएनए से। इंडिया हो, पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो, यहाँ सब के लोग जो हैं वो ज़्यादातर बिलोंग करते हैं इंडियन डीएनए से। इंडियन डीएनए मतलब जो कि बेसिकली यहाँ के लोग थे, कन्वर्ट होके कन्वर्ट किए गए, जैसे भी किए गए, वो मतलब आप समझ सकते हो आज जो मुस्लिम है तो वो अपने आप को अगर क्लेम करें कि हम टर्क से हैं, हम यहाँ से हैं, हम मंगोल हैं, हम अरबी हैं, तो वो सब फेक है, वो फेक है। देखो यार, भारत में सबसे पहले अगर इस्लाम आया है तो सबसे पहले आपको पता होगा केरला के एक इलाके में आया था जहाँ पर छोटी सी मस्जिद बनी, हालांकि वो अटैक करने नहीं आए थे। उसके बाद जो मोहम्मद बिन कासिम आया था, समझ रहे हो आप, अरब से, तो बहुत बहुत जब अरब की ही आबादी इतनी कम है तो वहाँ से सेना कितनी बड़ी आएगी। और उस टाइम पे जो ये लोग आते थे बेसिकली, तो यहाँ पे भारत में कोई मतलब आप समझ सकते हो कि मतलब अब ये लोग क्लेम करेंगे कि ऐसा था वैसा था फलाना ठिकाना था। अब जैसे मान लो कोई ज़्यादातर इन्वेडर्स भारत में क्यों जीते, उसके पीछे सबसे बेसिकली वजह है क्योंकि उनके पास अपडेटेड अपडेटेड हथियार थे। अपडेटेड, जैसे कि आपको पता होगा कि सबसे ज़्यादा मुग़लों को भारत में सक्सेस क्यों मिली, उस मिली उससे पहले भी यहाँ पे इब्राहिम लोदी बैठा हुआ था, मुसलमान ही बैठे हुए थे, बट मुग़ल ने आके सबको कैसे तबाह कर दिया, क्योंकि वो लेके आए थे अपडेटेड तोप। उसके पहले जो बेसिकली जो अरब आए थे वो लाए थे अरबी घोड़ा, जो भारतीय घोड़ों से सौ गुना बेटर था, ठीक है। तो उसके साथ साथ मुग़ल धनुष की एक नई टेक्निक लाए थे। और आप समझ जाएं कि उस टाइम पे ये चीज़ें हुई, अपडेटेड अपडेटेड चीज़ें आई, तो उस वजह से जो अपडेटेड चीज़ें रहेंगी, ह्यूमन बीइंग तो वही रहेंगे, सेना तो वही रहेगी। अब अपडेटेड चीज़ रहेगी तो ऑब्वियसली फिर उसके लिए जंग जीतना आसान रहेगा। अगर उसका कब्जा हुआ, मुग़ल काल में भी आपको पता है कि किस तरीके से कन्वर्जन है, औरंगजेब के काल में तो हदें ही पार हो गई बिल्कुल, मतलब लोगों की ज़मीन छुड़ा ली गई, बोला कि अगर आप कन्वर्ट हो गए तो आपकी ज़मीन वापस होगी। और मतलब यार सब कुछ लिखा हुआ है। हिंदू धर्म से कितनी नफरत थी, भारत के ऐतिहासिक मंदिर आप देखो, पूरे इन्होंने छोटी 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 अगर मूर्ति ऊपर भी है तो तोड़ के आए हैं, तो इन्होंने पूरी एक टीम ही बनाई होगी। तो आप समझ जाओ यार, अब पाकिस्तानी आइडेंटिटी क्राइसिस से गुजरें जो भी है, उनको आप नहीं समझा सकते। इवन इंडिया में अगर आपको कोई त्यागी नाम का सरनेम का मुसलमान मिल जाए, त्यागी बेसिकली पंडितों का सरनेम होता है, और अगर उससे बोलो कि भाई तुम ये त्यागी सरनेम क्यों लगाए हुए हो, तो उसको मुसलमान होने में प्राउड है, क्योंकि अब तीन चार पीढ़ी हो गई है तो वो नहीं जाने वाला वापस, उसका ब्रेन वॉश्ड हो चुका है। आपको क्या कहना है प्लीज़ कमेंट में राय दें, चैनल को सब्सक्राइब करना चाहें।